आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
दतौरा सिकंदरा क्षेत्र में गुरु गोविंद नगर के हालात बिल्कुल ही खराब पड़े हुए हैं। जल निगम द्वारा गहरी सीवर पाइपलाइन डालने के बाद गुरु गोविंद नगर की सड़कों पर गहरे गड्ढे हो गए हैं। इन गड्ढों में से निकलने में क्षेत्रीय लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दैतौरा सिकंदरा क्षेत्र में गुरु गोविंद नगर के हालात पिछले कुछ सालों से बद से बदतर बने हुए हैं। जल निगम द्वारा गहरी सीवर पाइपलाइन डालने के बाद गुरु गोविंद नगर की सड़कों पर गहरे गड्ढे हो गए हैं। इन गड्ढों में से निकलने में क्षेत्रीय लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जन समस्या की जानकारी पाते ही चाणक्य सेना के अध्यक्ष राहुल चतुर्वेदी ने कहा कि ये समस्या काफी गंभीर है। अगर जल निगम और नगर निगम ने जल्द से जल्द यहाँ रोड नाली का निर्माण नहीं किया तो चाणक्य सेना गुरु गोविंद नगर के साथ मिलकर आंदोलन करने के लिए विवश होगी।
और बहुत जल्दी यहाँ का निस्तारण नहीं किया तो निश्चित ही एक जन आंदोलन हम यहीं से शुरुआत करेंगे। और आप देखो, हम सड़क बनवाने की विषय अलग है, बच्चों के छात्र छात्रा निकलने की विषय अलग है, रिक्शे पलट रहे हैं, मोटरसाइकिल पलट रही हैं, गाड़ियां पलट रही हैं, साइकिल पलट रही हैं। और सबसे बड़ी बात, इस देश के अंदर जो डेंगू ने दस्तक दे रखी है, कम से कम उससे तो प्रशासन डरे। अपनी प्रशंसा करने से कोई फायदा नहीं है, पूरे देश में प्रशंसा कर रही है डेंगू को हम मार रहे हैं, डेंगू तो ये पल रहा है यहाँ पर। इस तरह डेंगू पालतू गुरु गोविंद को लोगों को मारने के लिए लोगों ने नरक के जीवन जी रखा है। बहुत जल्दी यहाँ का प्रशासन अपने कान में जू रहेंगे, कम से कम इस सड़क को बनवाने का काम करे ताकि लोगों को निजात मिल सके।
गुरु गोविंद नगर के रहने वाले एक व्यक्ति ने बताया कि इस क्षेत्र में यह हालात पिछले कुछ सालों से बने हुए हैं। गंदे पानी की निकासी नहीं होने के चलते घरों से निकलने वाला गंदा पानी कॉलोनी की सड़क पर भर जाता है। वहीं बरसातों में जरा सी बारिश के बाद रोड पर कई फुट पानी भर जाता है। आए दिन इस रोड पर गिरकर वाहन चालक चोटिल हो जाते हैं।
मैंने भी यहाँ के क्षेत्र के बारे में उनसे समस्या दर्शाई है तो उन्होंने ये कहा है कि आपके सांसद क्षेत्र हैं श्री राजकुमार चाहर जी, विधायक हैं हेमलता दिवाकर जी। ये हेमलता दिवाकर जी महोदया ने आज तक क्षेत्र में ये नहीं देखा कि कहाँ पर क्या हो रहा है, क्या किसको दिक्कत है, सड़क रास्ता है कि नहीं है। ना ना राजकुमार चाहर जी सांसद जी ने देखा। मैं उन उनसे विशेष रूप से अनुरोध करूंगा, इस क्षेत्र का देखें, चुनाव नज़दीक है। मोदी जी कहते हैं सबका विकास सबका साथ। मुझे ये नहीं लगता कि इस बोस्टन ये दैतोरा के आसपास के जितने क्षेत्र के लोग हैं उनका साथ है या उनका साथ विकास हो रहा है। कोई विकास नहीं हो रहा। इन्हें ज़रूर इस चीज़ पर ध्यान दें। उनसे पर्सनली मेरा व्यक्तिगत।
इस विकराल समस्या से नगर निगम के जिम्मेदार अधिकारियों के साथ ही क्षेत्रीय विधायक हेमलता दिवाकर, फतेहपुर सीकरी सांसद राजकुमार चाहर को क्षेत्रीय लोग अवगत करा चुके हैं, लेकिन अभी तक यहां किसी भी तरह के विकास कार्य शुरू नहीं हुए हैं। Ajay Bahadur, Sea News Agra.